देखिए इस Question में कुछ है कि 56 into seventy five into sixty into eighty four into two one zero equal to this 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 है, तो वैल्यू पूछी P plus Q by S plus R. ये सीजीएल मेंस में आया था Question, ठीक है। तो सॉल्व ऐसे करना है इसको आपको कि आपको फैक्टर करने हैं कुल मिला के, ठीक है। जो प्राइम नंबर्स जितने मिनिमम पॉसिबल है उसमें फैक्टर्स करके और लिखने हैं, और फिर आपको कंपेयर करके पी क्यू आर एस की वैल्यू मिलेगी, पुट करना है, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो 56 को क्या लिख सकता हूँ, आठ सात छप्पन होता है, और आठ को लिख सकता हूँ दो का क्यूब, तो दो का क्यूब इंटू सात लिख दिया मैंने। मल्टीप्लाई में क्या है मेरा 75, 75 25 का तीन गुना, मतलब तीन इंटू पाँच का स्क्वायर, तीन इंटू पाँच का स्क्वायर मल्टीप्लाई। आगे क्या मेरा साठ है, साठ को लिख सकता हूँ पंद्रह चौका साठ, मतलब दो का स्क्वायर इंटू पंद्रह को तीन इंटू पाँच, दो का स्क्वायर इंटू तीन इंटू पाँच, ठीक है। मल्टीप्लाई में आगे क्या मेरा 84 है, 84 कितना होता है बारह सत्ते, बारह सत्ते चौरासी, तो बारह सत्ते चौरासी है मतलब तीन इंटू चार होता है मेरा बारह, तो ये हो जाएगा दो का स्क्वायर इंटू तीन इंटू सात, ठीक है। आगे मेरा है दो सौ दस, दो सौ दस में आपको इक्कीस इंटू दस दिख रहा है, इक्कीस को तीन इंटू सात लिखते हैं डायरेक्ट प्राइम नंबर में, और दस को दो इंटू पाँच लिखते हैं, ठीक है। तो इसको लिख दिया मैंने दो इंटू पाँच इंटू तीन इंटू सात। अब सारी पावर ऐड कर दो, कितनी कितनी बन रही है देखो, टू की कितनी पावर बन रही है, दो की पावर तीन, तीन और दो पाँच, पाँच दो सात, सात और एक आठ, दो की पावर आठ बन रही है। मल्टीप्लाई तीन की कितनी बनी, एक दो तीन चार, तीन की पावर बन रही है चार। पाँच की कितनी बन रही है, दो तीन, तीन और एक चार, पाँच की पावर बन रही है चार, ठीक है। और अब क्या बना, सात बचा, एक दो और तीन, सात की पावर बन रही है मेरी तीन। अब आप कंपेयर कर लो सामने वाली साइड से, तो P की वैल्यू क्या मिलेगी, P मेरा टू की पावर में, तो P की वैल्यू मिल जाएगी मुझे आठ, Q की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, Q मेरा थ्री की पावर में, Q की वैल्यू मिल जाएगी चार, R की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, R की वैल्यू मिल जाएगी मेरे फाइव की पावर वाली चार, और S की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, S की वैल्यू सेवन की पावर मतलब थ्री, ये मिल गई पी क्यू आर एस की वैल्यू मिल गई मुझे। पूछा क्या मुझे P plus Q, P plus Q कितना हुआ आठ चार बारह, डिवाइड बाय एस, एस कितना है मेरा तीन, प्लस में क्या मेरा आर, आर कितना है चार, ठीक है। बारह बटा तीन कितना होता है चार, चार प्लस चार कितना हो गया मेरा आठ, आठ मेरा आंसर होगा ऑप्शन बी में दे रखा।